हेलो दोस्तों, आज हम सौर ऊर्जा के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कि हमारे कमेंट सेक्शन में काफ़ी लोग अपने नाम और नंबर छोड़ जाते हैं। हमें उनके बारे में कुछ नहीं पता, वो कैसे कंपनी है, वो कैसे काम करते हैं, हमें उनके बारे में कुछ नहीं पता। और किसी व्यक्ति पे भरोसा मत कीजिए, आप पहले जाके उनके अड़ोस पड़ोस में देखिए उनके काम कैसे किया है, किधर उनके उनके रिकॉर्ड्स देखिए, वो कहाँ काम किया है, किस प्रकार का काम किया है। और जिधर उन्होंने इंस्टॉल किया है उन व्यक्तियों को पूछे कि कैसे परफॉर्मेंस कैसा है, बैटरी की परफॉर्मेंस कैसा है, solar panels की परफॉर्मेंस कैसा है, कितने दिनों में उन लोग ने इंस्टॉल कर दिया है। और किसी भी हालत पे, किसी भी हालत में कैश पेमेंट नहीं करना, चेक पेमेंट कीजिए, कंपनी के नाम पे पेमेंट कीजिए, कंपनी के नाम पे चेक पेमेंट कीजिए, किसी इंडिविजुअल व्यक्ति के नाम पे नहीं, सिर्फ कंपनी के नाम पे आप चेक देंगे अगर देंगे तो। हमने सौर ऊर्जा के बारे में एक वीडियो भी बनाया था, बहुत से लोगों को पसंद आया और कई सारे प्रश्न भी आए। तो आज हम उन प्रश्नों का उत्तर देने की कोशिश करेंगे। तो पहला सवाल था कि कॉस्ट। सबसे पहले हम कॉस्ट के बारे में बात करते हैं।
कुछ लोग पूछ रहे थे कि एक किलोवाट का कॉस्ट कितना होगा, कुछ लोग पूछ रहे थे कि पाँच हॉर्स पावर का सोलर पंप बिठाने में कितना कॉस्ट होगा।
तो कॉस्ट में ये बताना चाहूँगा कि यूँ पकड़ के चलिए कि आपका वन बी एच के का फ्लैट है, टू बी एच के का फ्लैट है, आप ये पकड़ के चलिए आपका घर का साइज कितना है।
अब तो आपका घर का एरिया हो गया हज़ार स्क्वायर फीट, तो ये साइज का घर के लिए लगेगा एक किलोवाट का सिस्टम।
अगर आप एसी नहीं, एयर कंडीशन नहीं यूज करते हैं तो।
और खेत के वाटर पंप के लिए यूं पकड़ के चलिए कि एक हॉर्स पावर का पंप के लिए आपको एक किलोवाट के सिस्टम लगेंगे, तो पाँच हॉर्स पावर का पंप के लिए आपको पाँच किलोवाट के सिस्टम लगेंगे।
One kilowatt is equal to one B H K is equal to thousand square feet is equal to one lakh rupees, ठीक है। उससे भी छोटा अगर पकड़ेंगे तो एक पैनल के हिसाब से पकड़ो, एक सोलर पैनल का दस हज़ार कॉस्ट होगा, बैटरी का करीबन दस हज़ार कॉस्ट होगा, और फ्रेम और इंस्टॉलेशन के लिए और पाँच हज़ार, तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ आपका
एक पैनल का इंस्टॉलेशन कॉस्ट होगा।
पच्चीस हज़ार रुपये आपका एक पैनल का इंस्टॉलेशन पकड़ के चलो। तो आपको वन बी एच के फ्लैट या टू बी एच के का वन थाउजेंड स्क्वायर फीट का घर होगा तो आपको चार सो, सोलर पैनल लगेंगे। वन एच पी का पंप यूज़ करेंगे तो भी आपको चार सोलर पैनल लगेंगे। वन एच पी का पंप यूज़ करेंगे तो आपको 320 वाट के आपको चार सोलर पैनल लगेंगे। इनके कॉस्ट करीबन आता है वन लाख बैटरी, फ्रेम और इंस्टॉलेशन के साथ। प्लीज़ ये गवर्नमेंट के सब्सिडी के पीछे मत जाइए, आपका फायदे का है, आप सब्सिडी के पीछे मत भागिए, इसका ज़रूरत नहीं है। आपका हर एक पैसा इसमें जो इन्वेस्टमेंट किया है वो वापस मिल जाएगा, कुछ डरने का ज़रूरत नहीं है। और एक बात बताना चाहूँगा कि सोलर पैनल्स गए पाँच साल से बहुत ही इम्प्रूव हो गया है। तो पाँच साल पहले तो सबसे बड़ा सोलर पैनल का साइज होता था सौ वाट का पैनल, सौ वाट के पैनल मतलब बहुत बड़ा पैनल होता था। और आजकल का पैनल रेटिंग हो गया 320, यही 300 परसेंट या तीन गुना इनका परफॉर्मेंस इंक्रीज हो गया है। थाउजेंड स्क्वायर फीट का अगर एक किलो वाट का पावर यूज होगा, इसके लिए सिर्फ चार पैनल 320 वाट्स के लगेंगे आपको।
आप एलईडी ट्यूबलाइट्स, एलईडी बल्ब्स और एलईडी टीवी यूज़ करना स्टार्ट कीजिए। तो आपका टीवी का साइज़ 36 इंच से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ये अभी आजकल का ट्रेंड चल रहा है कि जितना बड़ा स्क्रीन है उतना ही अच्छा है, लेकिन ये ऊर्जा के लिए अच्छी बात नहीं है। आप ज़्यादा ऊर्जा यूज़ करेंगे तो प्लीज़ ये आप 36 40 के ऊपर तो जाइए ही मत आप, क्योंकि ये टीवी तो आपके घर में सबसे ज़्यादा चलने वाली चीज़ है, जो सवेरे सवेरे चालू हो गया रात को 12 बजे तक चलने वाली चीज़ है। तो ये सबसे ज़्यादा ऊर्जा यूज़ करने वाला चीज़ है, इसके साइज़ पे आप ध्यान दीजिएगा। तीसरा बात लोग पूछते हैं कि कितना देती है
Please, ultra high speed engines that will take it to Jupiter in just one year. Any questions?
Yes. कितना देती है?
ये solar panels, कितना देगी अपने को, मुनाफे में कितना देगी। इंडिया में जो भी इलेक्ट्रिसिटी बिल आता हो वो स्लैब्स में स्प्लिट किया है, तीन स्लैब्स में स्प्लिट किया है, लो कंजम्पशन, एवरेज कंजम्पशन और हाई कंजम्पशन। जैसे कि zero to hundred low consumption में गिना जाता है और hundred to three hundred units consume करने पर आप एवरेज कंसिडर करते हैं, और अगर आपका 500 के ऊपर है तो आप हाई में कंसिडर करते हैं। तो ये तीनों को तीन स्लैब्स हैं। तो अगर आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल हज़ार रुपए से नीचे है तो आपको इस सौर ऊर्जा के बारे में सोचने की कोई आवश्यकता नहीं है। अगर आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल हज़ार रुपए से ऊपर होता हो तो आपको इसके बारे में कंसिडर करना चाहिए, क्योंकि आगे चलकर ये इलेक्ट्रिसिटी बहुत और एक्सपेंसिव होते जाएगा आपको। चलो यूँ मान के चलिए कि आप एक लाख रुपए फिक्स डिपॉजिट में डालते हैं। अगर ये एक लाख रुपए का सिस्टम आपको लगता है और इसके बदले आप सोलार में डालते हैं तो आप एक लाख रुपए फिक्स डिपॉजिट में डालते हैं, और अगर आपको बैंक सात टक्का इंटरेस्ट भी देता है तो आपको एक साल में सात हज़ार रुपये मिलेंगे, जो अगर आप बारह महीने में डिवाइड करेंगे तो आपको मिलेगा सिर्फ पाँच सौ अस्सी रुपये मिलेंगे करीबन। अगर आप एक किलोवाट के सिस्टम इंस्टॉल करते हैं तो आपको ये एक किलोवाट का सिस्टम आपका दो हज़ार रुपये पर मंथ बचा सकते हैं। तो समझो आपका बिल 2000 आता हो तो आपका बिल एकदम शून्य आ जाएँगे, माइनस में जाएँगे तो आपको पैसे मिलेंगे नहीं, लेकिन 2100 बिल आता हो तो आपको सिर्फ 100 रुपये भरना होगा। अगर आप एसी यूज़ करते हैं, जो आजकल तो बहुत सारे घर में कॉमन हो गया है कि कोई कोई तो सिर्फ रात को दो घंटे के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन फिर भी आपका बिल तो बढ़ता ही है एसी के कारण। तो आपको 4000 सपोज बिल आता हो या 6000 आता हो, तो अगर 4000 आता होगा तो आपको सिर्फ 2000 रुपये भरना है, 2000 आपके बच जाएँगे, और 6000 आपका बिल है तो 2000 आपके बचेंगे, तो आपको सिर्फ 4000 भरना है। तो इस तरह आपका पैसे बच रहा है। अगर आप एसी यूज़ करते हैं तो बेहतर है आप 5 किलोवाट का सिस्टम के बारे में सोचें। अगर आपका खुद का बंगलो है या खुद का रो हाउस है, कम से कम 5 किलोवाट का सिस्टम इंस्टॉल करना चाहिए। बंगलो या रो हाउस पे इंस्टॉल करना काफ़ी आसान है क्योंकि आपके छत आपके हैं, आप जैसे चाहे बिठा सकते हैं। लेकिन बिल्डिंग्स में इंस्टॉल करना थोड़ा मुश्किल है, आपको सोसाइटी के परमिशन लेने की ज़रूरत है। और कोई ऑलरेडी उनके टेरेस पे शेड्स बिठा दिए हैं क्योंकि रेन वाटर और सनलाइट के हीट के बचाने से। अगर आपके बिल्डिंग में शेड है तो आप तो solar panels नहीं लगा सकते हैं। अगर आपके बिल्डिंग में शेड नहीं है तो आप सोसाइटी से बात करके, आपके बिल्डिंग के लोगों से बात करके आप शेड बिठा सकते हैं।
तो उनके खर्चा बच जाएंगे और इलेक्ट्रिसिटी फ्री हो जाएगा आपको। तो इस तरह से आप कर सकते हैं। सोसाइटी बिल्डिंग के ऊपर भी आप शेड कर सकते हैं, कॉमन एरियाज में शेड लगा सकते हैं। फिर प्रश्न ये आया कि ऑफ ग्रिड बिठाना चाहिए कि ऑन ग्रिड बिठाना चाहिए। आपको ग्रिड के साथ बिठाना चाहिए, आपका इलेक्ट्रिसिटी मीटर के साथ बिठाना चाहिए, या इलेक्ट्रिसिटी बंद करके आपको ऑफ ग्रिड चले जाए कंप्लीटली, कौन सा बेहतर है? तो इसमें दो बात है, आपको ऑफ ग्रिड और ऑन ग्रिड दो ऑप्शन है आपके पास। ऑफ ग्रिड में आपको बैटरी चाहिए ही चाहिए, तो विदाउट बैटरी आप नहीं यूज़ कर सकते हैं। ऑन ग्रिड में आप विदाउट बैटरी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि जो भी ऊर्जा प्रोड्यूस होता हो वो ग्रिड में चला जाएगा, आपका इलेक्ट्रिसिटी के मीटर में चला जाएगा और आपका ग्रिड में चला जाएगा, लेकिन आपको पैसे तो नहीं मिलेंगे। अगर आप ज़्यादा ऊर्जा पैदा कर रहे हैं तो आपका उसका फ़ायदा तो नहीं होगा।
आप बैटरी खरीदने के पैसे बचाते हैं और समय समय पर उन्हें बदलने के पैसे भी बचाते हैं। ध्यान रखिएगा, अगर आप बैटरी नहीं खरीदते हैं तो आपके solar system बिठाने के आधे पैसे बच जाएंगे।
लेकिन उसमें माइनस पॉइंट ये है कि अगर पावर कट होता हो तो आपको इलेक्ट्रिसिटी मिलने का चांसेस कम है, क्योंकि ये ग्रिड से कनेक्टेड है, तो आपको बाईपास सिस्टम बनाना पड़ेगा उसके लिए। और एक क्वेश्चन है कि ये एक किलोवाट सिस्टम एक दिन में कितना इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करता है। आप और हम दोनों एक ही शहर में हो, हम दोनों आसपास में ही रहते हो और हम दोनों ने solar panels बिठाए, तो चांसेस ये है कि आपके घर और मेरे घर अगल बगल में होने के बावजूद आपको ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी मिलता हो और मुझे कम, ये बिल्कुल पॉसिबल है, क्योंकि ये कई सारे रीजंस पे डिपेंड होगा। जो एंगल्स पे solar panels माउंट करते हैं, जो जिस तरह से उसको शेडिंग होता हो, अगर आपको कोई बिल्डिंग या ट्री कवर होता हो तो शेड गिर रहा हो, ओवरकास्ट कंडीशन में बारिश के टाइम में जिस एरिया में क्लाउड कवर होगा तो उस एरिया में कम इलेक्ट्रिसिटी पैदा होगा। तो यूँ मान के चलो कि बेस्ट समर डे पे आपका सोलर पैनल, अगर आपका 320 वाट्स का सोलर पैनल है तो आपका बेस्ट से 320 वाट्स पर आवर आएंगे, तो सोलर पैनल पैदा करेंगे depending on the sunlight. Best sunlight पे ही आप उससे ज़्यादा तो नहीं निकाल सकते, उतना ही निकाल सकते हैं आप। तो आपके सवेरे तो कम होगा, दोपहर को ज़्यादा होगा और शाम को पावर आउटपुट फिर से कम हो जाएगा।
और एक सवाल है कि खेत के लिए कितने हॉर्स पावर का सोलर पंप चाहिए?
आपके पंप के हॉर्स पावर इस पर निर्भर होता है कि आप आपके ज़मीन के कितने फुट नीचे पानी हो। अगर आपका पानी का तल 100 फीट से नीचे है तो ये बहुत गंभीर समस्या है और आपको पंप लगाने से ज़रूरी है कि आपका पानी का तल ऊपर लाने की कोशिश करना चाहिए, क्योंकि इसमें आपको solar panels कम लगेंगे, बैटरीज कम लगेंगे और पंप भी छोटा लगेगा।
अगर आपके पानी के तल 100 फीट से नीचे है तो ये बात साफ है कि
रासायनिक खाद डाल के आपका मिट्टी में जो भी केचुआ था सबको मार दिया है। पानी तो केचुआ ही बचाता है ना, आपने तो रासायनिक खाद डाल के तो केचुए को तो पूरा मार दिया, तो पानी तो नीचे जाएगा नहीं आपका, तो पानी का तल नीचे गिरेगा ही। आपका ऊपर से जमीन अगर बारिश भी हुआ तो थोड़ा पानी नीचे जाएगा, लेकिन उसके बाद एक फुट कुछ पानी नीचे चला जाएगा, लेकिन उसके नीचे तो नहीं जाएगा आपका पानी, और उसको पानी बहकर निकल जाएगा और आपके ऊपर के इस मिट्टी को भी लेके चला जाएगा।
आपको सबसे पहले खेत के 10% एरिया को तालाब में बदलना है। तालाब कम से कम 6 फीट गहरा होना चाहिए, 25 फीट लंबा और चौड़ाई आपके हिसाब से। कोई प्लास्टिक लाइनर का उपयोग नहीं किया जाना चाहिए, क्योंकि प्लास्टिक लाइनर पानी को ज़मीन के अंदर जाने से रोकता है।
अगर आप एक तालाब बनाते हो तो आपका पानी का तल बढ़ते जाएगा और फिर आप इसमें पंप लगाएगा। सोलर पंप लगाने से पहला आपको आपका तालाब बनना चाहिए, ये सबसे ज़रूरी बात है। अगर आपको भरपूर पानी है तो आपको इतना बड़ा पंप लगाने की ज़रूरत नहीं है, छोटा पंप से भी काम चलेगा। जब सवेरे सात बजे जब सूरज उगेगा तो आपका सोलर पंप काम करना चालू कर देगा और शाम को सूरज ढलने तक एक पंप काम करेगा। आपका खेत बड़ा है तो बड़ा पंप लगेगा। अगर आपका एक एकड़ से कम एरिया है तो आपको छोटा पंप से भी काम चल जाएगा, अगर आपका पानी का तल ऊपर है तो। तो ये सब कुछ बातें क्लियर करना था। आशा है कि हम आपके कुछ संदेह दूर करने में सक्षम रहे। अगर आपके पास और कोई संदेह या राय है तो ज़रूर हमारे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। धन्यवाद।